अगर आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग अक्सर सुनते होंगे और देखते भी होंगे कि अगर सबसे ज़्यादा किसी सब्जेक्ट की चर्चा रहती है और चर्चा में कोई सब्जेक्ट रहता है तो वो है आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट, वैकल्पिक विषय की बात कर रहा हूं मैं। और कहते हैं कि वैकल्पिक विषय आपका काम बना भी सकता है और आपका काम बिगाड़ भी सकता है, और इसीलिए आप लोगों को ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनते समय बड़ा ध्यान देना चाहिए और सोच विचार करके आपको चुनना चाहिए, थोड़ा रिसर्च कर लेनी चाहिए मुझे लगता है। तो आज आपके सामने हम लोग समाजशास्त्र विषय की बात करने वाले हैं, Sociology जिसे आप लोग कहते हैं, ये भी आपका ऑप्शनल ही सब्जेक्ट है। और ये आप सभी जानते हैं कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट पाँच सौ नंबर का रहता है और इसमें आप लोगों को दो पेपर देखने को मिलते हैं। पहला पेपर आप देखते हैं कि ये भी दो सौ पचास अंक का रहता है और दूसरा पेपर भी आप देखते हैं कि दो सौ पचास अंक का रहता है। और प्रत्येक पेपर के लिए तीन घंटे का आपको समय मिलता है। और मेरिट बेस्ड पेपर है ये, जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है ना, जिसके आधार पर आपको कोई पद मिलता है, समझ रहे हैं, तो उसमें नंबर इसके जोड़ते हैं ऑप्शनल के, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसीलिए आप देखेंगे कि ये महत्वपूर्ण भी है काफी। तो अगर हम लोग समाजशास्त्र की बात करें उससे पहले कुछ बातें आपको बता देता हूं कि अगर ऑप्शनल चुनने में आपको कंफ्यूजन है तो ये पैमाने हो सकते हैं, आप इन पैमानों को ध्यान में रखते अपना सब्जेक्ट चुन सकते हैं। पहले तो मुझे लगता है कि आपको कोशिश करनी चाहिए कि जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जो आपको सब्जेक्ट अच्छा लगता हो और आपको लगता हो कि आप कवर कर सकते हैं और बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं आप, तो उसे चुनिए। आपने जो मास्टर डिग्री जिससे की हुई है पोस्ट ग्रेजुएशन, वो भी आप ले सकते हैं। फिर आप ग्रेजुएशन जो जिसमें की हुई है वो भी ले सकते हैं। और देखिए जो सामान्य अध्ययन में मदद करते हो, क्योंकि जी एस के जो चार पेपर होते हैं ना, उनकी बात हो रही है, तो इनमें तीन पेपर जो आप शुरुआत देखते हैं ये जी ऑप्शनल से इनडायरेक्ट डायरेक्ट जुड़े भी रहते हैं, तो उसमें जो मदद करते हो आपको वो सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, जैसे भूगोल हो गया, इकोनॉमी हो गई, या आप देखिए इतिहास हो गया। फिर आप लोग चुन सकते हैं Sociology भी, समाजशास्त्र भी, अगर आप समाज से जुड़े हुए हैं, एन जी ओ से जुड़े हुए हैं, एन जी ओ में काम करते रहते हैं, तो मुझे लगता है कि समाजशास्त्र आपके लिए बहुत अच्छा सब्जेक्ट रहता है। दूसरों को देखकर कभी सब्जेक्ट ना चुने, यानी कि कहते हैं कि हमारे दोस्त ने ये ले लिया या हमारे रिश्तेदार ने ये ले लिया तो हम वही ले लें, वो मत करिएगा। ग्यारहवीं बारहवीं का टाइम खत्म हो चुका है, कॉलेज की ज़िंदगी खत्म हो चुकी है। आपने देखा होगा, मैंने भी देखा है अक्सर, मैंने भी ग्यारहवीं में सबने दसवीं पास की और ग्यारहवीं में सोचा क्या लें, तो सबने मैथ लिया तो मैथ ले लिया। फिर बारहवीं में कहा कि मैथ के साथ बायोलॉजी भी एक्स्ट्रा में हो जाती है तो वो भी ले लो। फिर कहा कि बारहवीं के बाद कंप्यूटर साइंस से बी एस सी होती है तो सबने वही कर ली, तो वो मत करना यहाँ।
आप समझ रहे हैं, आपको जो अच्छा लगता हो, किसी का कोई और सब्जेक्ट हो सकता है, आपका कुछ और सब्जेक्ट हो सकता है, तो ये भी ध्यान रखा करिएगा। और इसके पैरामीटर में आप देखिए एजुकेशनल बैकग्राउंड मायने रखता है, इंटरेस्ट मायने रखता है, जी के जी एस सब्जेक्ट में ऐसे में आपको फायदा फायदा पहुंचा रहा है, मदद पहुंचा रहा है, तो वो मायने रखता है। अंकदायी हो, स्टडी मटेरियल आसानी से मिल जाए, ऐसा भी सब्जेक्ट मत रख लीजिए जो आपको इंटरेस्ट है पढ़ने में लेकिन उसका स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा है, तो वो भी आपको ध्यान रखना होगा। और बाकी सिलेबस पैटर्न पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के जरूर आप लोग देखा करिएगा पहले, ठीक है। जो भी आपको लग रहा है कि दो तीन पेपर दो तीन सब्जेक्ट में से एक चुनना है तो उन तीनों के देख लीजिए, जो आपको अच्छा लगे रख लीजिए। तो समाजशास्त्र की अगर हम लोग बात करें इसके सिलेबस की, तो पहला प्रश्न पत्र है ना, जो आप सभी को बता चुका हूं कि ऑप्शनल में आपके दो पेपर होते हैं, पहला पेपर और दूसरा पेपर। और पहला पेपर भी दो सौ पचास अंक का है और दूसरा पेपर भी दो सौ पचास अंक का है। तो पहले पेपर के लिए यानी कि दो सौ पचास नंबर के लिए पहले पेपर के लिए आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा वो देख लीजिए आप लोग। तो समाजशास्त्र के मूलभूत सिद्धांत पढ़ना है। इसमें समाजशास्त्र विद्या शाखा, यूरोप में आधुनिकता एवं सामाजिक परिवर्तन तथा समाजशास्त्र का आविर्भाव, समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र एवं अन्य सामाजिक विज्ञानों से इसकी तुलना, समाजशास्त्र एवं सामान्य बोध के बारे में पढ़ना होगा। फिर आप लोग इसी में समाजशास्त्र विज्ञान के रूप में विज्ञान, वैज्ञानिक पद्धति एवं समीक्षा, अनुसंधान क्रिया विधि के प्रमुख सिद्धांतिक तत्व, प्रत्यक्षवाद एवं इसकी समीक्षा, तथ्य मूल उद्देश्य परकता, अप्रत्यक्षवादी क्रियाविधियां, और फिर आप देखेंगे कि अनुसंधान पद्धतियां एवं विश्लेषण, गुणात्मक एवं मात्रात्मक पद्धतियां होंगी, दत्त संग्रहण की तकनीक, परिवर्तन परिवर्त पिति चयन, प्राकल्पना, विश्वसनीयता एवं वैधता। फिर आप देखिए समाजशास्त्र समाज शास्त्रीय चिंतक, इसमें कार्ल मार्क्स हो गया, इसके बारे में पढ़ना होगा, ऐतिहासिक भौतिकवाद, उत्पादन विधि, बीज संबंधन, वर्ग संघर्ष। फिर आप लोग इमाइल दुखीम हो गया, श्रम विभाजन, सामाजिक तथ्य, आत्महत्या, धर्म एवं समाज, मैक्स वेबर हो गया, सामाजिक क्रिया, आदर्श प्रारूप, सत्ता, अधिकारी तंत्र, प्रोटेस्टेंट नीतिशास्त्र, पूंजीवाद की भावना पढ़ेंगे। तालकोट हो गया, तालकोट पर्सन्स, ये सामाजिक व्यवस्था, प्रतिरूप परिवर्त, इनके बारे में पढ़ेंगे। रॉबर्ट के मर्टन, इसमें अव्यक्त तथा अभिव्यक्त प्रकार अनुरूपता एवं विसामान्यता संदर्भ समूह पढ़ेंगे। फिर आप लोग क्या करेंगे, मीड, आत्म एवं तादात्म के बारे में पढ़ेंगे। और मैं कहता हूं कि आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते समय एक एक शब्द को पढ़ा करिएगा, एक एक शब्द का जो सिलेबस है ना उसे कवर किया करिएगा, ठीक है। स्तरीकरण स्तरीकरण एवं गतिशीलता, इसमें संकल्पनाएं हो गई, समानता, असमानता, अधिक्रम, उप अपवर्जन, गरीबी एवं वंचन हो गया। सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत, संरचनात्मक प्रकार्यवादी सिद्धांत, मार्क्सवादी सिद्धांत, वेबर का सिद्धांत, ये सभी पढ़ेंगे।
आयाम में देखें तो आप देखेंगे वर्ग स्थिति समूह, लिंग, निजातीयता एवं प्रजाति का सामाजिक स्तरीकरण, सामाजिक गतिशीलता में खुली एवं बंद व्यवस्थाएं, गतिशीलता के प्रकार, गतिशीलता के स्रोत एवं कारण। फिर आप लोग कार्य एवं आर्थिक जीवन में विभिन्न प्रकार के समाजों में कार्य का सामाजिक संगठन, दास समाज, सामंती समाज, औद्योगिक पूंजीवाद समाज, कार्य का औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन, श्रम एवं समाज, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग राजनीति एवं समाज के बारे में, इसमें आप देखिए सत्ता के समाज शास्त्रीय सिद्धांत, सत्ता प्रयोजन, अधिकारी तंत्र, दबाव समूह, राजनीतिक दल, राष्ट्र, राज्य, नागरिकता, लोकतंत्र, सिविल समाज, विचारधारा, विरोध आंदोलन, सामाजिक आंदोलन, सामूहिक क्रिया, क्रांति के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग धर्म एवं समाज के बारे में, धर्म के समाज शास्त्रीय सिद्धांत, धार्मिक क्रम के प्रकार, जीववाद हो गया, एक तत्ववाद हो गया, बहुतत्ववाद हो गया, पंथ उपासना पद्धतियां पढ़ेंगे। आधुनिक समाज में धर्म, धर्म एवं विज्ञान, धर्म निरपेक्षीकरण, धार्मिक पुनर्प्रवर्तनवाद, मूल तत्ववाद, ये सब आपको कवर करना होगा। नातेदारी की व्यवस्था में आप देखिए परिवार, गृहस्थी, विवाह हो गया, परिवार के प्रकार एवं रूप हो गए, वंश एवं वंशानुक्रम, पितृ तंत्र एवं श्रम का लिंगाधारित विभाजन, सम सामायिक प्रवृत्तियां देखेंगे। फिर आप लोग आधुनिक समाज में सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक परिवर्तन के समाजशास्त्रीय सिद्धांत, विकास एवं परासरितता, सामाजिक परिवर्तन के कारक, शिक्षा एवं सामाजिक परिवर्तन, विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं सामाजिक परिवर्तन। और तो आप लोगों को दो सौ पचास नंबर ऑप्शनल के पहले पेपर के लिए इतना सिलेबस कवर करना है, इतना पाठ्यक्रम कवर करना है। फिर आप देखिए दूसरा प्रश्न पत्र है और ये भी दो सौ पचास नंबर का पूछा जाता है। इसके लिए भी आपके पास टाइम तीन घंटे का रहता है। तो इसके लिए क्या क्या पढ़ना है, तो भारतीय समाज संरचना एवं परिवर्तन देखेंगे। इसमें भारतीय समाज का परिचय हो गया, भारतीय समाज के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य, भारतीय विद्या जी एस धुर्रे, संरचनात्मक प्रकार्यवाद एम एन श्रीनिवास, मार्क्सवादी समाजशास्त्र ए आर देसाई, भारतीय समाज पर औपनिवेशिक शासन का प्रभाव क्या पड़ा, भारतीय राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि हो गई, भारतीय परंपरा का आधुनिकीकरण हो गया, औपनिवेशिक काल, औपनिवेशिक काल के दौरान विरोध एवं आंदोलन, सामाजिक सुधार, इन सब के बारे में देखेंगे। सामाजिक संरचना में ग्रामीण एवं कृषि सामाजिक संरचना, भारतीय ग्राम का विचार एवं ग्राम अध्ययन के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग कृषि सामाजिक संरचना, पट्टेदारी प्रणाली का विकास, भूमि सुधार, जाति व्यवस्था में आप देखिए जाति व्यवस्था के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य G S Ghurye, M N Srinivas, Louis Newman, Andre Beteille, जाति व्यवस्था की अभिलक्षण, अस्पष्टता रूप एवं परिप्रेक्ष्य पढ़ेंगे आप। भारत में जनजातीय समुदाय, परिभाषीय समस्याएं हो गई, भौगोलिक विस्तार हो गया, औपनिवेशिक नीतियां एवं जनजातियां हो गया, एकीकरण व स्वायत्तता के मुद्दे हो गए। फिर आप देखिए भारत में सामाजिक वर्ग, इसमें कृषिक वर्ग संरचना, औद्योगिक वर्ग संरचना, भारत में मध्यम वर्ग, और भारत में नातेदारी व्यवस्था की अगर हम बात करें तो भारत में वंश एवं वंशानुक्रम, नातेदारी व्यवस्था के प्रकार, भारत में परिवार एवं विवाह, परिवार घरेलू आयाम, पितृ तंत्र, हकदारी एवं श्रम का लिंगाधारित विभाजन देखेंगे। धर्म एवं समाज, इसमें भारत में धार्मिक समुदाय, धार्मिक अल्पसंख्यकों की जो समस्याएं हैं उन्हें पढ़ेंगे आप। फिर भारत में सामाजिक परिवर्तन, भारत में सामाजिक परिवर्तन की दृष्टियां, विकास आयोजना एवं मिश्रित अर्थव्यवस्था का विचार, संविधान विधि एवं सामाजिक परिवर्तन और शिक्षा एवं सामाजिक परिवर्तन, भारत में ग्रामीण एवं कृषि रूपांतरण, ग्रामीण विकास कार्यक्रम, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, सहकारी संस्थाएं, गरीबी उन्मूलन योजनाएं, हरित क्रांति, सामाजिक परिवर्तन, भारतीय कृषि में उत्पादन की बदलती विधियां, ग्रामीण मजदूर बंधुआ एवं प्रवासन की समस्याएं पढ़ेंगे आप। भारत में औद्योगिकरण एवं नगरीकरण के बारे में पढ़ेंगे। भारत में आधुनिक उद्योगों का विकास, भारत में नगरीय बस्तियों में वृद्धि, श्रमिक वर्ग संरचना वृद्धि, वर्ग संगठन, अनौपचारिक क्षेत्र, बाल श्रमिक, नगरीय क्षेत्र में गंदी बस्ती एवं वंचन, राजनीति एवं समाज, इसमें आप देखेंगे राष्ट्र, लोकतंत्र एवं नागरिकता, राजनीतिक दल, दबाव समूह, सामाजिक एवं राजनीतिक प्रयोजन, क्षेत्रीयतावाद एवं सत्ता का विकेंद्रीकरण, धर्म निरपेक्षीकरण। फिर आप देखेंगे आधुनिक भारत में सामाजिक आंदोलन, कृषक एवं किसान आंदोलन, महिला आंदोलन, पिछड़ा वर्ग एवं दलित वर्ग के आंदोलन जो रहे हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। जनसंख्या गतिकी, जनसंख्या आकार वृद्धि संगठन वितरण के बारे में, जनसंख्या वृद्धि के घटक, जन्म मृत्यु प्रवासन के बारे में, जनसंख्या नीति एवं परिवार नियोजन के बारे में, उभरते हुए मुद्दे, काल प्रभावन, लिंग अनुपात, बाल एवं शिशु मृत्यु दर, जनन स्वास्थ्य, इनके बारे में पढ़ना होगा, इन्हें कवर करना होगा। सामाजिक रूपांतरण की चुनौतियां, विकास का संकट, विस्थापन, पर्यावरणीय समस्याएं एवं संपोषणीयता, गरीबी, वंचन एवं असमानताएं, स्त्रियों की वित्तीय हिंसा, जाति द्वंद्व, निजातीय द्वंद्व, सांप्रदायिकता, धार्मिक पुनर् पुनर्विवर्तनवाद, असाक्षरता एवं शिक्षा में असमान शिक्षा में समानताओं के बारे में आपको पढ़ना होगा। तो जो अर्थशास्त्र है यानी कि Sociology है आपका, इतना सिलेबस आपको उसमें कवर करना है पाँच सौ नंबर के लिए, ठीक है। ये आप देखिए, इन दोनों पेपर के लिए आपको इतना सिलेबस कंप्लीट करना है। और आपको बता रहा हूँ ना, जो दो हज़ार पच्चीस के आधार पर मेरिट लिस्ट बनती है ना, जिसके आधार पर आपको कोई पद मिलता है, उसमें ये पाँच सौ नंबर मायने रखते हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। सोचा करिएगा, ठीक है, सोच विचार के ही लिखा करिएगा और क्या सब्जेक्ट भी चुना करिएगा सोच विचार के। अब आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो ज़रूर आप भेज सकते हैं। बाकी आपका कौन सा सब्जेक्ट है ऑप्शनल, ये आप लोग बताइएगा। और किसी सब्जेक्ट का अगर सिलेबस कंप्लीट करना है, कवर करना है, तो उसका नाम भी आप बता सकते हैं।